हेलो फ्रेंड्स, आपका घर आपकी पर्सनैलिटी का आईना है, ये कहावत यूं ही नहीं कही जाती बल्कि हंड्रेड परसेंट सही है। किस तरह से आपने अपने घर को सजाया है ये काफ़ी हद तक डिपेंड करता है आपकी पर्सनैलिटी के ऊपर और आपकी सोच के ऊपर। कोई भी गेस्ट जब आपके घर में एंटर करते हैं तो आपके बिना बताए ही आपके बारे में एक राय कायम कर लेते हैं और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपका ड्राइंग एंड डाइनिंग एरिया। तो आज हम बात कर रहे हैं ड्राइंग रूम को और अट्रैक्टिव किस तरह से बनाया जाए जो कि आपकी पर्सनैलिटी को एक बहुत ही अट्रैक्टिव रूप में डिस्प्ले करेगा। मैं हूं आर्किटेक्ट अनीता खरकोती। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो ड्राइंग रूम के बारे में। सारे दिन की भागदौड़ और व्यस्तता के बाद हमारा घर ही वो जगह होती है जहां हमें सबसे ज़्यादा सुकून और शांति मिलती है। तो शांति और सुकून को ध्यान रखते हुए हमें अपने इंटीरियर्स को डिज़ाइन करना चाहिए। इसके लिए हमें सबसे पहले Color Scheme पर ध्यान देना होगा। रंगों का सिलेक्शन हमें बहुत केयरफुली करना है। वॉल कलर्स के लिए आप अपनी पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं, उसके लिए लेकिन आपको लाइटर टोन चूज़ करना होगा। हल्के रंग आंखों को ठंडक और आपके मन को शांति प्रदान करते हैं। साथ ही ये आपके स्पेस को बड़ा दिखाते हैं जिससे कि आपको रिलैक्सेशन अनुभव होता है। आपके रूम की सभी दीवारों को हल्के रंग में पेंट करवाइए। इनमें से एक मेन वॉल को आप ब्राइट कलर या फिर डार्क कलर में पेंट करवा सकते हैं। डोर और विंडोज़ का कलर रूम वॉल से मैच करता हुआ ही रखें, या फिर इसके लिए आप ब्राउन कलर भी ले सकते हैं। ये ज़्यादातर सभी Color Schemes के साथ में सूटेबल रहता है। विंडो ग्लासेस को ट्रांसपेरेंट रखें ताकि आपके रूम में पर्याप्त रोशनी रहे। अगर आपका ड्राइंग रूम छोटा है तो सोफ़ा सेट, चेयर और दीवान की पोजीशन कुछ इस तरह से करें। अरेंजमेंट आपको ऐसे करने होगी कि आ, ये रास्ते में रुकावट या ऑब्स्ट्रक्शन का काम ना करें। तो केयरफुली आप सिटिंग अरेंजमेंट बनाइए। अगर आपका ड्राइंग रूम बड़ा है तो आप सोफ़ा सेट के दो ग्रुप्स बना सकते हैं। सिटिंग एरिया आपका दो जगह पर ठीक रहेगा। फर्स्ट एरिया में आप formal sitting बना सकते हैं, यानी सोफ़ा सेट और chairs का ग्रुप एक आप क्रिएट कर सकते हैं। एंड सेकंड ग्रुप में आप सोफ़ा के साथ में कुछ काउच वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से आपका सिटिंग एरिया काफ़ी बढ़ जाएगा और आपके रूम की कैपेसिटी भी बढ़ जाएगी। ड्राइंग रूम के मेन डोर के सामने एक बड़ी सी पेंटिंग लगवाइए। इस दीवार पर आप ब्राइट कलर पेंट भी करवा सकते हैं। ये बड़ी पिक्चर आपके फोकल पॉइंट का काम करेगी और गेस्ट की अटेंशन सबसे पहले इसी दीवार पर जाएगी और इस तरह से आपका रूम और ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखाई देगा। अगर आपके रूम में दीवारों के अंदर कुछ शेल्फ्स बनी हुई हैं तो इनमें आप कुछ डेकोरेटिव आइटम्स जैसे ब्रास के या फिर सेरामिक्स के आप कुछ ऐसे डेकोरेटिव आइटम्स रख सकते हैं। और अगर ऐसी निशेज नहीं बनी हुई है तो आप क्रिएट भी करवा सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना होगा कि इनमें आप ये सामान डेकोरेटिव आइटम बहुत ज़्यादा ना रखें। फ्री स्पेस अगर आप छोड़ेंगे तो वो देखने में अच्छा लगता है। इनमें आप बुक्स भी रख सकते हैं। अगर आपके घर में काफ़ी डस्ट आती है तो इनमें आप ग्लास पेंट्स भी लगवा सकते हैं। सॉफ्ट टॉयज़ को अपने इंटीरियर्स का पार्ट बनाएं। कोई डेकोरेटिव पॉट पेंट करा सकते हैं या फिर कोई स्टेचू भी आप कॉर्नर्स में रख सकते हैं। इस तरह से आपके कॉर्नर हाईलाइट हो जाएंगे। सोफ़ा सीटिंग के कॉर्नर में जो साइड टेबल्स होते हैं इनके ऊपर आप कोई टेलीफोन रख सकते हैं या फिर कोई डेकोरेटिव आइटम्स भी रख सकते हैं या फिर आप टेबल लैम्प भी यहाँ पर सजा सकते हैं। अपने सिटिंग एरिया के पास में आप एक कारपेट लगवाइए सेंटर टेबल के नीचे और ये सोफ़ा की लेंथ को भी कवर करेगा और आपके इंटीरियर्स को एक बहुत ही अट्रैक्टिव लुक प्रोवाइड करेगा और आपका ड्राइंग रूम दमक उठेगा इन टिप्स से। अब बात करते हैं डाइनिंग एरिया की, और ये एरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि गेस्ट भी इस एरिया को काफ़ी यूज़ करते हैं, तो इसे भी हमें केयरफुली डिज़ाइन करना होगा। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है आपके डाइनिंग टेबल का साइज़, क्योंकि अगर आपका डाइनिंग हॉल छोटा है और आप बड़ा डाइनिंग टेबल चूज़ कर लेते हैं तो ये जगह भी ज़्यादा लेगा और आपका रूम भी ऑकवर्ड लगता है। तो डाइनिंग टेबल का साइज़ आपके रूम के साइज़ पर डिपेंड करेगा। अगर आपका डाइनिंग रूम छोटा है तो आप इसके लिए छोटा डाइनिंग टेबल लीजिए और इसे आप कॉर्नर में लगाइए। ये आपके स्पेस को बचाएगा और दिखने में भी अच्छा लगेगा। अगर आपका डाइनिंग एरिया काफ़ी बड़ा है तो आप डाइनिंग टेबल को सेंटर में भी लगा सकते हैं। इस तरह से आप अपने कंप्लीट स्पेस को यूज़ कर पाएंगे। डाइनिंग हॉल में सेकंड इम्पॉर्टेंट रिक्वायरमेंट होती है एक रेफ्रिजरेटर की और क्रॉकरी यूनिट की। रेफ्रिजरेटर के ऊपर आप कुछ डेकोरेटिव आइटम भी रख सकते हैं। क्रॉकरी यूनिट को आप केयरफुली सजाएं। इसमें आप कुछ ग्लास पेन्स लगवाइए। इसमें आप अपनी वो क्रॉकरी रखेंगे जो कि बहुत खूबसूरत है, अट्रैक्टिव है। ये कांच की भी हो सकती है, ये सेरामिक्स वगैरह की डेकोरेटिव क्रॉकरी हो सकते हैं। ड्राइंग रूम में बनी हुई अलमारियों में आप सिर्फ क्रॉकरी ही ना रखें बल्कि कुछ डेकोरेटिव आइटम्स भी रख सकते हैं। ये आपकी क्रॉकरी यूनिट को और अट्रैक्टिव बनाएंगे। अगर आपने अपने ड्राइंग रूम के साथ में पाउडर रूम नहीं बनवाया है तो आप अपने डाइनिंग हॉल में एक वॉश बेसिन लगवाइए, लेकिन ध्यान रखें कि ये ड्राइंग रूम में एकदम बाहर निकला हुआ दिखाई ना दे, बल्कि रूम की वॉल्स के साथ में मर्ज हो जाए। इस वॉश बेसिन के ऊपर आप अपनी इंटीरियर थीम के अकॉर्डिंग कोई मॉडर्न या फिर एथनिक मिरर लगवा सकते हैं और ध्यान रखें कि मिरर का साइज़ आप बड़ा लें, वो दिखने में ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। डाइनिंग टेबल की अपहोल्स्ट्री चूज़ करते हुए ध्यान रखें कि ये Color Scheme के अकॉर्डिंग ही हो। डाइनिंग टेबल पर आप जो मैट रखेंगे उस पर उसका भी ध्यान रखें कि ये अपहोल्स्ट्री से मैच करता हुआ ही हो। डाइनिंग टेबल के बीच में आप एक फ्लावर पॉट रख सकते हैं या फिर कोई डेकोरेटिव आइटम भी रख सकते हैं।
डाइनिंग टेबल के ऊपर आप एक अट्रैक्टिव हैंगिंग लाइट ज़रूर लगवाइए, ये आपकी डाइनिंग एरिया को बहुत ही खूबसूरत लुक प्रोवाइड करेगी। डाइनिंग टेबल के लिए आप डिनर सेट का यूज़ करें। सारे यूटेंसिल एक जैसे होने चाहिए, वो दिखने में ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखते हैं। इनके साथ में आप एक कैंडल स्टैंड भी रख सकते हैं, ये भी आपके इंटीरियर की एम्बियंस को बढ़ाएगा और आपका डाइनिंग एरिया और खूबसूरत लगेगा। डाइनिंग एरिया की किसी वॉल पर आप एक फैमिली कोलाज भी लगा सकते हैं, जिसमें आप ग्रुपिंग करें फैमिली पिक्चर्स की, या फिर ये कोलाज कुछ अलग तरह की पेंटिंग्स का भी हो सकता है, या फिर आप एक सिंगल पीस ही लगा सकते हैं जो कि एक बहुत बड़ी पेंटिंग भी हो सकती है। अगर आप अपने डाइनिंग एरिया के साथ में एक कारपेट भी ऐड करेंगे तो ये आपके इंटीरियर को और खूबसूरत बनाता है। डाइनिंग एरिया में एक और इम्पॉर्टेंट फर्नीचर है सर्विस काउंटर। ध्यान रखें कि आपके पास एक सर्विस काउंटर ज़रूर होना चाहिए। सर्विस काउंटर हम एक ऐसे काउंटर टॉप को कहते हैं जिसमें कि आप किचन से बॉल्स वगैरह लाते हुए डायरेक्ट डाइनिंग टेबल पर आप नहीं रखते उन्हें, बल्कि आप पहले इस सर्विस काउंटर पर अपने सभी बॉल्स को रखते हैं और फिर वहाँ से आप ले जाकर डाइनिंग टेबल पर रख सकते हैं। अगर आप सर्विस काउंटर को अपने इंटीरियर का पार्ट बनाते हैं तो सर्विंग में आपके लिए काफ़ी आसान हो जाएगा, तो इसे भी आप ज़रूर ऐड करें अपने डाइनिंग एरिया में। अगर आपको ग्रीनरी काफ़ी पसंद है तो मैं सजेस्ट करूँगी कि अपने ड्राइंग और डाइनिंग एरिया में एक एक फ्लावर पॉट आप ज़रूर रखें। ये आपके रूम्स को एक कलर और टेक्सचर प्रोवाइड करते हैं और दिखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं और एक लाइवली फीलिंग आती है। तो जैसे आपका ड्राइंग और डाइनिंग एरिया में एक नई जान ये प्लांटर्स डाल देते हैं, तो आप इसे भी ज़रूर ऐड करें, ये आपके इंटीरियर्स को और खूबसूरत बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी है आपको आज की वीडियो, ये हमें फीडबैक ज़रूर दें, कमेंट्स में लिखें। और अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब भी करें। Thank you, thank you very much.